Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल प्रांस के साथ मिलकर, लेकिन इसको और आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने दूसरा एक प्रोजेक्ट लाया था, जिसका नाम है P75I, आई का मतलब हो गया इंडिया, मतलब की जादा दर चीजें भारत के द्वारा की जाएंगी, फॉरन मनुफाक्चरर के साथ मिलकर, लेकिन ये वाला जो प्रोजेक्ट है P75I, ये अब काफी जादा परिशानी में आ चुका है, क्योंकि रश्या भी यहां से विड्रॉक कर लिया है, जिया, मैं बता दू कि अल्रेडी फ्रांस तो विड्रॉक कर लिया था इस प्रोजेक्ट से, लेकिन रश्या ने भी कर लिया, ये आप देख पाओगे, P75I समरीन प्रोजेक्ट प्यूचर अंसर्टेन, आफ्टर रश्या पूल्स आउट, तो इसको डीटेल से समझेंगे कि exactly हुआ क्या है, ये P75I है क्या, क्योंकि आपको समझना है कि जो समरीन होता है, वो बहुत important role play करता है भारत की सुरक्षा में, भार के लिए problem हो सकता है, तो इसको डीटेल से समझते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले, ज्यान रखेगा 22nd of August से दोस्तों, UPSC का पूरा batch launch हो रहा है, जिसमें prelims और mains की पूरी त्यारी कराई जाएगी, और इसके अंदर आपको कई सारे features दिये जा रहे है, 900 प्लस hours of live teaching, daily current affairs, prelim test series, MCQ हो गया, answer writing practice आपके main exam के लिए, और सोच के देखिए हम आपको एक mentor देंगे, ताकि कोई problem है, कोई दिक्कत है, तो आपको अपने mentor से पूछ सकते हैं, और ये सारी चीज़ें, सिर्फ 19,000 में आप इसको अवेल कर सकते हो, by using the code ANKITLIVE, तो जल्दी करि अगर आपको political science का optional batch की स्तियारी करनी है, तो ये आज से ही start हो रहा है, जी हाँ, आज से political science का start हो रहा है, वहाँ पर enroll करा सकते हैं, geography में enroll करा सकते हैं, use the code ANKITLIVE, ताकि यहाँ पर भी आपको maximum discount मिल जाए, इसके लावा अगर आपको MCQs attempt करना है, तो मेरे insta page पर जाएए, जितने भी MCQs हैं, उसको आप attempt कर पाएंगे, चले सुरवात करते हैं, और सबसे पहले देखते हैं, exactly हो क्या रहा है, देखें यहाँ पर जो रश्या है, जो रश्या participate करने वाला था project 75i में, वो अब कह रहा है कि यह काफी unrealistic है, मतलब कि सरकार के दोरा, भारत के दोरा, यहा होता है कि जब भी कोई project लाए जाता है, tender लाए जाता है, तो यहाँ पर RFP जारी किया जाता है, मतलब उसके अंदर जो terms, conditions, सब कुछ है, वो लिखा रहता है, और जो भी उसको लेकर bidding करता है, और आगे चलकर जो company select की जाती हैं, वो इसके अंदर participate करती हैं, लेकिन रश्या का कहना है कि यहाँ पर जिस तरह से terms and conditions रखे गए हैं भारत के दोरा, वो काफी unrealistic है, उसको meet नहीं किया जा सकता, और इसकी वज़े से हम यहाँ पर withdraw कर रहे हैं, यहाँ पर खबर यह आई कि जो deputy director general है, Rubin Design Bureau के, उन्होंने army 2022 expo के अंदर यह चीज कहा, और साथ में यह mention किया कि भारत ने यह जो RFP issue किया था, उसके अंदर strict deadline रखा गया, timeline जो है काफी strict रखा गया, अगर उसको meet नहीं किया गया, तो वो foreign company के उपर ही जिम्यदारी आएगी, मतलब कि कई सारे दिक्कतों के बारे में यहाँ पर रश्या कह रहा था, इसके अलावा उनका यह भी कहना थ कि जो submarine है उसको भारत में ही build किया जाएगा, और उसके construction के उपर हमारा कोई control नहीं रहेगा, तो इन सारे कई वजों से यहाँ पर हम इसके अंदर participate नहीं कर पाएंगे, तो चलिए इसको और मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन पहले तो आपको समझने के आउशकता है कि यह project 75i है क्या, देखो यह करीब 43,000 का करोण का project बताया जा रहा था, और यह largest project था जो कि भारत लेके आया था, under the new strategic partnership, जिसके तहर भारत की कोई manufacturing firm, जैसे कि आपने मजगाउंट, डॉक्यार, ship building limited के बारे में सुना होगा, तो जो कि ship building में involved रहती है, तो भारत की एक firm जो है वो किसी foreign company के साथ मिलकर, ship submarine को यहाँ पर manufacture करने वाली थी, और यहाँ पर एक और चीज़ था कि जो foreign company participate करेगी, उसको technology भी share करना होगा, तो I hope कि आप समझ प्यार होगे, कि भारत की कोई firm जो है, वो किसी foreign company के साथ मिलकर, यह project 75i के तहर, ship submarine को बनाने वाली थी, और foreign company को technology भ जाओ शकता है, कि जो project 75 है, दोखो यह तो P75i की हम बात करें, लेकिन already project 75, P75 जिसको कहा जाता है, यह already launch हुआ था 2005 में, और इसके तहट भारत और France ने मिलकर, कलवरी class के जो submarine है, उसको बनाया है, अगर आपने देखा होगा, भारत के पास इसे में present में 16 submarine है total, यहाँ पर आ पगशीर, ठीक है, यह total 6 जो submarine है, वो भारत और France ने मिलकर बनाये हैं, लेकिन यह काफी नहीं है, और इसे के तहट हमें यहाँ पर और जादा submarine किया हो शकता है, और इसलिए project 75i यह launch किया गया था, अब दीखें, project 75i में और क्या खास बात है, यह diesel electric attack submarine है, जैसे कि project 75 में यह था, कलवरी class, scorpion class जिसको कहा जाता है, लेकिन इसके अंदर और advanced capabilities लानी थी, जैसे कि air independent propulsion system हो गया, अब यह क्या होता है, इसमें basically क्या है कि, जो electric submarine होता है, diesel electric submarine, वो ज़्यादा देर तक पानी के अंदर नहीं रह सकता, उसको बार बार पानी के अबब आना पड़ता है, ता कई एक हफता, दो हफता तक जो है, इस submarine को पानी के अंदर ही रखा रहता, उसको बार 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 आनी के आउशकता नहीं पड़ती, इस तरह के और कई features हैं, जो कि आप देख पाओगे, anti-surface warfare, land attack capabilities, इस तरह की features हैं, वो project 75i के तहत किये जाने थे, भारत की कोई firm जो है, वो आपका foreign firm के साथ मिलकर manufacture करने वाली थी, और इसको make in India initiative के तहत लाए जा रहा था, और finally इसको देखते वे सरकार ने दो Indian shipyard को select किया, कौन-कौन से, एक तो मजगाव डॉक लिमिटेड हो गया, दूसरा है Larson and Turbo, L&T जिसको कहा जाता है, तो इन दोनों को यहाँ पर finally select किया ग जो है वो select की गई थी, नवल ग्रूप जो कि France का है, जर्मनी का एक ग्रूप हो गया, Russia का ग्रूप हो गया, South Korea का ग्रूप हो गया, Spain का ग्रूप हो गया, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा जटका अभी में के महने में आया था, जब Prime Minister Modi, France जा रहा है थे, Emmanuel Macron से मिलने, उसके जस्ट पहले ही France ने यह submarine project से withdraw कर लिया था, तो अब question यह है कि अब Russia भी क्यों इससे withdraw कर रहा है, क्योंकि बताया यह जा रहा है कि शायद Germany भी participate नहीं करेगा, तो कोई foreign companies इस project के अंदर participate करने से हिचक रही है, तो Russia इस समय क्या कह रही है, वो थोड़ा सा हम देख लेते हैं, देखो Russia का यह कहना है कि यह जो submarine का project है, इसमें भारत कई सारी चीज़ें जाता है, ट्रांसफोर अफ टेकनोलजी जाता है, स्टेल्थ टेकनोलजी हो गया, स्टेट अफ दी आर्ट सम्मरीन हो गया, तो इस तरह की जो चीज़ें इसका prototype अभी available नहीं है हमारे पास, तो यह स timeline meet नहीं हुआ, तो इसकी जो penalties है वो foreign companies जेंगी, जिसको foreign companies का मतलब हो गया, original equipment manufacture, मानलो अगर रश्या और भारत की बीच में deal हो जाता, तो यहाँ पर अगर इसके timeline में delay आता, कुछ भी problem होती, तो इसकी penalty कौन भरता, रश्या भरता, तो रश्या का कहना है कि जब हमारे under में यह ही नहीं, हम इसको construct नहीं कर रहे हैं, तो हम इसको लेकर penalties क्यों दें, तो यह यहाँ पर रश्या कह रहा है, इसके अलावार रश्या का एक और यहाँ पर जो issue है, वो यह है, air independent propulsion module को लेकर, यहाँ पर विश्या के अंदर बताया जाता है कि दो ऐसे countries हैं, जो कि इस high advanced technology का current में operational इस्तमाल कर रहे हैं, South Korea और Germany, तो इसको भी लगाना इतना असान नहीं होगा, तो I hope कि आप समझ पा रहे होगे कि जो रश्या है, वो क्यों इस project से withdraw कर रहा है, वैसे मैं आपको बता दो कि यह जो project है, वो अलड़ी बहुत जादा delayed हो चुका है, जो request for proposal था, जो सारी चीज़ें होनी थी, वो November 2021 में ही complete हो जाना था, लेकिन आगे चल कर इसको push कर दिया गया June 2022 तक, क्योंकि ज़्यादा तर foreign companies इसमें participate नहीं करना चाह रही थी, लेकिन मैं आपको बता दो, इसको further push कर दिया गया है December 2022 तक, मतलब जो नया deadline है, वो December 2022 हो गया है, और इसी को देख दिखना होगा कि क्या यहाँ पर सरकार, इंडिया, यह specification जो है, क्या उसको relax करती है कि नहीं, क्योंकि यह जो project है, वो लगतार delay होता जा रहा है, तो conclusion क्या निकलता है, तो conclusion यही कि भारती नेवी के पास 16 diesel electric submarine है, इस समय हमारे पास, ठीक है, जिसमें से 2 ore add होने वाले हैं, त दो, चार, पांच वर्षों में, कई सम्मरीन जो है, वो retire होने वाले हैं, तो और गर यह retire होते गए, तो भारत के पास काफी कम सम्मरीन बनेगा, और जो भी नया electric submarine बनना है, diesel electric submarine, उसको समय लगेगा, यहाँ पर आज tender pass हुआ, और 2 साल में prepare हो गया, इसको बहुत लंबा समय लगता है, इनको बनाने के लिए, launch करने के लिए, और अगर आप हमारे पडोसी देशों का देखोगे, चाइना के पास हमसे कहीं ज़्यादा submarine है, और चाइना इस समय प्रॉब्लम क्या है, कि चाइना directly पाकिस्तान को help कर रहा है, पाकिस्तान के पास 8 ऐसे air independent propulsion वाले submarine मिलने ह ऐसा बताय जा रहा है, जो कि चाइना चार बना कर देगा, और चार जो समरीन है वो खुद पाकिस्तान के अंदर बनाए जाएंगे, तो हमारे पडोसी देशों में इतने तेजी से अगर काम हो रहा है, तो भारत इसको क्यों नहीं कर सकता, ये बहुत बड़ा concern है दोस्तों, and I hope कि ये जो पुरा वीडियो था regarding Russian withdrawal ये आपको समझ में आ गया होगा, जाने से पहले एक interesting question है आपके लिए क्या बता सकते हो, कि इन चार में से कौन सा भारत के पास nuclear powered submarine है, इन में से कौन सा nuclear powered submarine है, ये आपको बताना है, इसका right answer आपको पता ही है, मेरे Instagram पर तो मिले गई, वहाँ पर अगर आप नहीं हो, कोई बात नहीं, टेलिग्राम से भी ले सकते हैं, इसका सही उत्तर, मैं कई सारे जो MCQs हैं, वो यहाँ पर stories में डाल दिया करता हूँ, बाकि अगर आपको PDF ये तो टेलिग्राम पर आईए, अलग-लग सोशल मीडिया पर आप जूर पाओग Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल